सो दोस्तों, आपने डिप्लोमा तो लिया, बट डिप्लोमा लेने के बाद आपको अगर ये पता चल जाए कि ये रास्ता आपको किस तरह से कंप्लीट करना है, पूरा करना है और रास्ते का हर पार्ट आपको चलना बहुत आसान हो जाता है और सफर बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। सफर को आसान लोगों के लिए लाए हैं कंप्लीट पूरे साल भर का रोड मैप, आपको किस तरह से किन किन चीज़ों को फोकस करना चाहिए, वो सभी चीज़ें इस वीडियो के अंदर मैं बताने वाला हूँ। अगर आप चाहते हो कि हर सब्जेक्ट का मैं इस तरह से वो वीडियो लेके आऊँ, उसके अंदर मैं आपको बताऊँ कि आपको किन सब्जेक्ट की किस तरह से तैयारी करनी चाहिए, किस पे कितना फोकस करना चाहिए, किस पे क्या करना चाहिए, किस पे क्या नहीं करना चाहिए, तो प्लीज नीचे कॉमेंट की बरसात कर दो, वो वीडियो आना स्टार्ट हो जाएगा। और इस वीडियो का टारगेट लाइक मैं रखता हूँ वन थाउजेंड, फटाफट कंप्लीट करो, वो सीरीज भी हम लाना स्टार्ट कर देंगे। दूसरी बात गाइस, अपने यूट्यूब चैनल पे के स्कीम के सभी चीजें अपलोड है, आप पढ़ना स्टार्ट कर सकते हैं। दूसरी बात गाइस, बहुत अच्छी तरीके से विथ नोट्स के साथ और बहुत सारे एक्स्ट्रा क्वेश्चंस के साथ जो आपको सेम टू सेम आपके आने आने वाले जो बोर्ड का एग्जाम होगा, जो डिप्लोमा के बोर्ड के एग्जाम्स होंगे उसके अंदर दिखाई देंगे। तो गाइस फटाफट हमारे ऐप पे भी आप जुड़ सकते हैं, उस पर ऑलरेडी हमारा एक चैप्टर हमने कंप्लीट करे, रिकॉर्डेड नए लेक्चर्स, वो भी नए फ्रेश लेक्चर्स हमने बना के अपलोड कर दिया और बच्चे बहुत मजेदार तरीके से पढ़ रहे हैं। तो मैं आपको भी बोलूंगा देरी मत करो, फटाफट डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया है उस पर कॉल करो और कॉल करके फटाफट कोर्सेस में इनरोल करके पढ़ना स्टार्ट कर दो। बोलने के लिए सेमेस्टर छः महीने का होता है, अभी कुछ ही दिनों के अंदर आपके स्कूल आपके कॉलेजेस स्टार्ट हो जाएंगे और कब टाइम बीत जाएगा पता भी नहीं चलेगा। बस बोलने के लिए छः महीने का रहता है, तीन चार महीने में चीज़ें खत्म करनी रहती है। तो लास्ट में स्ट्रेस लेने से अच्छा अभी थोड़ा थोड़ा करना स्टार्ट करो, देखो बहुत आसान हो जाएगा। तो अगर कोई डाउट हो तो डिस्क्रिप्शन नंबर दिया हुआ है। अब बात करते गाइस एक एक करके। सबसे पहली बात तो गाइस आपका जो बोर्ड है उस बोर्ड का सभी चीज आपको पता रहना चाहिए। अब अगर कोई भी चीजें कर रहे हो, कोई चीजें देख रहे हो, तो सबसे पहले ये एनालाइज कर लो कि ये परफेक्ट मैं देख रहा हूं कि नहीं देख रहा हूं। एमएसबीटी के जो के स्कीम है, के स्कीम से रिलेटेड चीजें आप कर रहे हो और उसी से रिलेटेड चीजों पे आपको फोकस करना है और आपके बोर्ड से रिलेटेड ही आपको बुक को यूज करना और उससे रिलेटेड ही क्वेश्चंस अगर आप करोगे तो आपके एग्जाम में बहुत सारी चीजें आपको दिखाई देती है। अपने चैनल पे जाके देखो, लाइव सेशन में बहुत सारे हमने वीडियो बनाए, हमारे ऐप पे जो हमने क्वेश्चंस कराए सेम टू सेम क्वेश्चंस दिखाई दे। हमारे यूट्यूब से बहुत सारे बच्चों ने पढ़ के बहुत सारा स्कोर किया, अपने यूट्यूब पे हमने सब कुछ अपलोड करके रखा है गाइस। इसलिए अपने बोर्ड को समझना बहुत जरूरी है। इसके बाद गाइस आपके यहाँ कैसा पैटर्न है, किस सब्जेक्ट में कितने चैप्टर हैं, किन चैप्टर को हम स्किप कर सकते हैं कहीं। पहली बात तो ये स्किप करने वाला अभी दिमाग में बिल्कुल मत लाना, बिल्कुल मत लाना। मैं बोलना चाहूंगा आप डिप्लोमा स्टूडेंट हो और आगे जाके आपको डिग्री में भी बहुत सारे बच्चों को एडमिशन लेना है, या तो आगे जाके अगर आपको जॉब करना है तो भी यहाँ वो तरीका नहीं है कि इसको आप नॉलेज अब पूरा लेने का ट्राई करो गाइस। आधा अधूरा लेके ज्ञान कोई मतलब नहीं है, प्रॉपर तरीके से डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। इसलिए अपने पैटर्न को समझो, उस पैटर्न वाइज चीजों की तैयारी करो। और दूसरी बात गाइस, सिलेबस आपको पता रहना चाहिए और ऑलरेडी मुझे लगता है अपने चैनल पे हमने सिलेबस के पूरे कंटेंट हमने डाल दिए, सिलेबस के बारे में मैंने बता दिया, सिलेबस ये भी बता दिया कहाँ से अपलोड करते हैं, तो ये भी चीजें आपको पता रहना चाहिए प्रॉपर तरीके से आगे बढ़ने के लिए। दूसरी बात गाइस, लैंग्वेज, मैं लैंग्वेज यहाँ मैंने क्यों लिखा है, देखो बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो अभी टेंथ स्टैंडर्ड में उनका किसी का मराठी मीडियम से कोई बच्चा आया होगा, कोई सेमी इंग्लिश से आया होगा, कोई ऐसा भी हो सकता है हिंदी मीडियम से आया होगा। तो यहाँ अब सब की सब चीजें अचानक से चेंज होगी, तो बहुत सारे बच्चों को ऐसा लगता है कि भाई हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट होगा। ऐसा कुछ भी नहीं है भाई। बताना चाहूंगा कि बहुत बार ऐसा देखा कि स्कोर करने वाले बाकी मीडियम के बच्चे ज्यादा अच्छा स्कोर कर लेते हैं। उसका रीजन ये होता है कि उनके अंदर थोड़ा डर होता है और वो तैयारी ज्यादा करते हैं, इसलिए स्कोर उनका बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। इस बार जो आपने इधर मैथ में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड जिनका स्कोर आया उनका भी लैंग्वेज आपको बताना चाहूंगा मराठी मीडियम था, फिर भी उन्होंने इतने मार्क्स स्कोर किए। इसीलिए दिमाग में से बिल्कुल हटा दो गाइस। अब इसके बाद अगली चीज ओवर कॉन्फिडेंट। देखो कॉन्फिडेंट होना सही है, बट ओवर कॉन्फिडेंट हो जाओगे कि यार टेंथ में मेरे को इतना स्कोर मिला था मैं तो कर लूंगा, कोई टेंशन नहीं। भाई बिल्कुल ये दिमाग से हटा दो। आपको पहले दिन से और अभी से पढ़ना स्टार्ट करना चाहिए अगर आप चाहते हो कि आपके यूनिट टेस्ट और फाइनल जो बोर्ड का एग्जाम एमएसबीटी का जो एग्जाम होने वाला उसमें स्कोर करना है, तो अभी से कॉन्फिडेंट होना, ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है। अभी से तैयारी पूरी करनी है, स्टार्ट कर देनी है। देखो गाइस, इस साल आपको अपने स्टडी के अपने परसेंटेज को बरकरार तो रखना है, बट अपने स्किल्स को भी बहुत सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस सीखना स्टार्ट कर सकते हो, अपने स्किल्स को डेवलप कर सकते हो, अपनी पर्सनालिटी को डेवलप कर सकते हो। और मैं एक चीज और बोलूंगा इन सभी चीजों के साथ, भाई एक्सरसाइज एंड वर्कआउट भी लगाना स्टार्ट कर दो। डेली थर्टी फाइव फोर्टी मिनट्स करो, पर जरूर करो। अगर आप देखना चाहोगे, देखो आपके प्रदीप सर ना कॉम्बो पैक है, मेरा सर्टिफिकेशन इसके अंदर भी हुआ है, तो इसके बारे में बहुत सारे बच्चे इतने सालों से मांग कर रहे हैं सर इसके लिए तो स्पेशल चैनल एक बना दो, बट भाई अपने को टाइम नहीं मिल रहा क्योंकि अपने पास ऑलरेडी इतने सारे एजुकेशनल चैनल और उस पर सभी पे काम करना रहता है। बट मैं बच्चों को हमेशा यही बोलता हूँ कि अगर आप चाहते हो कि ज़्यादा एक्टिव रहो और यहाँ से फ्रेश रहो तो भाई अपने हेल्थ पे भी फोकस करना है। तो ये पूरा, क्योंकि जब आप निकलोगे ना यार डिप्लोमा से, आप जब तीन साल के बाद निकलो तो आप हर तरीके से डेवलप रहो, अपने नॉलेज वाइज, अपने स्किल्स वाइज, अपने पर्सनैलिटी वाइज, हर चीज वाइज डेवलप रहो। और इसकी तैयारी आपकी आज से होनी चाहिए और ये फोकस आज से होना चाहिए। दूसरी बात गाइस, रिलेशन। अब रिलेशन कौन से रिलेशन की मैं बात कर रहा हूँ, जो आप सोच रहे हो, हो सकता है वो नहीं, मैं वो रिलेशन की बात कर रहा हूँ जब आप जा रहे हो डिप्लोमा करने तो आपके जो सीनियर्स है, सीनियर से रिलेशन बिल्ड करके रखना बहुत अच्छा जरूरी है। और बहुत अच्छे अच्छे सीनियर्स है, ऐसे वैसे नहीं किसी मैं किसी को बोल रहा हूँ, क्योंकि वो आपकी बहुत सारी चीज़ों में हेल्प कर सकते हैं। साथ में गाइस आपको इसमें भी हेल्प कर सकते हैं। पहली बात तो सीनियर्स आपको कॉलेज का पूरा हाल समझा देंगे, आपके जो कॉलेज है उसके बारे में पूरा बता देंगे। एंड दूसरी बात गाइस, आगे अगर वो कहीं जॉब करते हैं या कुछ और कर रहे हैं तो इनका रेफरेंस आप सभी को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर सकता है।
इसलिए जो भी फंक्शन हो रहा है जिसमें आपको मौका मिल रहा है, जिसमें मौका मिल रहा है कि लीडर बनने का, वो चांस बिल्कुल नहीं छोड़ना और रिलेशन जरूर बिल्ड करना, क्योंकि मैंने बोला कि तीन साल के बाद हो सकता है अगर आप जॉब करो तो आपके अंदर लीडरशिप की क्वालिटी होनी चाहिए और ये अभी से आपको क्या करना है, लाने का ट्राई करना है। अगर ये सभी चीजें आपने की तो भाई तीन साल के बाद आप जो निकलोगे ना, तो उन अगर इन सभी चीजों को फॉलो करके निकलोगे तो आपको किसी चीज का जॉब का किसी इशू, कोई भी इशू नहीं होगा, आपको नॉलेज भी होगा और जॉब की आपके सामने लाइन लगी पड़ेगी। पर आप सोचोगे भाई चलो डिग्री भी कर लेते हैं। तो गाइस अगर और भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।